हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग सेट थ्योरी के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। इस वीडियो लेक्चर में मैंने जो क्वेश्चंस लिया है वो आईआईटी मद्रास का B S in data science program से जो क्वेश्चंस हैं वो लिया है। तो कर्टसी जो क्वेश्चन का है वो आईआईटी मद्रास है। और इसके अलावा मैंने आर डी शर्मा बुक का के क्वेश्चंस भी लिए हैं। तो दोनों को मिक्स करके मैं आज Venn Diagram और विदाउट Venn Diagram और कुछ जेनरिक क्वेश्चंस को सॉल्व करूँगा। तो हम लोग इसको देखेंगे कि कैसे हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। बहुत बार फार्मूला लगाएँगे, बहुत बार फार्मूला नहीं लगाएँगे। इसी दौरान दौरान कुछ फार्मूलाज मैं आपको बताता रहूँगा। तो इसी को आज हम लोग सॉल्व करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रॉब्लम है मेरा कि let M be the set of all real numbers that are strictly greater than six और स्ट्रिक्टली लेस देन माइनस सिक्स। जिनको भी इस तरह के स्टेटमेंट से प्रॉब्लम होता है, मैं उनके लिए हमेशा एक सलाह देता हूँ कि आप एक नंबर लाइन हमेशा ड्रॉ कर लिया कीजिए, बहुत आसान हो जाएगा। तो हम लोग भी यही करेंगे, एक नंबर लाइन हम लोग ड्रॉ करेंगे सबसे पहले। तो ये रहा, मैं एक नंबर लाइन मैंने ड्रॉ कर लिया और इस नंबर लाइन को ड्रॉ करने के बाद मैं दो पॉइंट्स प्लॉट करता हूँ, माइनस सिक्स एंड सिक्स, क्योंकि इसी के बारे में बात की गई है। देखिए यहाँ पे सिक्स एंड माइनस सिक्स, दो पॉइंट्स के बारे में बात की गई। अब बोला गया है कि एम एम जो है be the set of all real numbers that are strictly greater than six. M एक सेट है, मतलब एक रूम है एम, उसके अंदर छः से बड़े जितने भी रियल नंबर है उसको रखा गया, छः से बड़े, strictly greater than, not equal to. तो ग्रेटर देन सिक्स को कैसे मार्क करेंगे आप? सिक्स के ऊपर सर्कल लगा देंगे और इसके राइट साइड में जब आप जाएँगे तो this is greater than six. और स्ट्रिक्टली के लिए ये सर्कल आपने लगाया, और सर्कल अगर आप डार्क करते हैं तो इसका क्या मतलब होता है? सिक्स भी लिया गया है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। इसने बोला है कि स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन सिक्स मतलब सिक्स नहीं लिया गया है, सिक्स से ऊपर के सारे वैल्यूज हैं। और बोला गया strictly less than minus six, strictly less than minus six मतलब माइनस सिक्स से छोटा वैल्यू, तो माइनस सिक्स से छोटा जितना भी है ये वाला, ये आपने एक रूम बनाया है एम, और उस रूम के अंदर इन वैल्यूज़ को उठा के रखा है, मतलब सिक्स से सारे बड़े वैल्यूज़ इसमें दिखेंगे और माइनस सिक्स से सारे छोटे छोटे जितने भी वैल्यूज़ हैं सारे दिखेंगे, सिक्स एंड माइनस सिक्स उसमें नहीं दिखेगा। ठीक है, अब इसमें बोला how can we represent B in the set comprehension form. Set comprehension form मतलब सेट बिल्डर फॉर्म, मतलब आ, पूरी तरह से कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज ना लिख करके उसको एक तरह से कह लीजिए साइन के फॉर्म में हम कैसे लिखेंगे। Where B is a subset of M, B जो है एम का सबसेट है, तो बी अगर एम का सबसेट है तो बी की वैल्यू बी वाले जो रूम है उसमें मैं बी का भी रूम बना लेता हूं, इसके अंदर एम के अंदर जो एलिमेंट्स हैं यही एलिमेंट्स आ सकते हैं या इससे कम एलिमेंट्स आएँगे। ऐसा नहीं हो सकता कि इसमें एम के घर में जो भी है इसके अलावा कोई दूसरा एलिमेंट आ सकता है, ये कभी नहीं होगा। बी वाले घर में वही एलिमेंट्स आएँगे जो एम में है, या तो पूरा का पूरा वही आ जाए, ये संभव है, या तो ऐसा हो इसमें जैसे एग्जांपल दे रहा हूँ, जैसे सिक्स से लेके आगे है तो मान लेते हैं सिक्स से टेन तक है, तो इसमें एट से टेन तक आ सकता है, सिक्स से नाइन तक आ सकता है, सिक्स से टेन तक भी आ सकता है, सेवन से टेन तक भी आ सकता है, सिक्स से एट तक भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। बट ऐसा नहीं हो सकता कि अगर इसमें सिक्स से लेकर के टेन तक है तो इसमें वैल्यू सिक्स से इलेवन आ जाएगा, इलेवन सॉरी इलेवन। या ऐसा नहीं हो सकता कि वैल्यू एट से लेके इलेवन आ जाएगा, या ऐसा भी नहीं हो सकता कि वैल्यू फाइव से लेके सेवन तक आ जाएगा, क्योंकि फाइव जो है सिक्स से पहले आ जाता है। तो हमें जो भी वैल्यू लेनी है सिक्स से टेन के बीच में ही इसके अंदर रखना है। ये सिर्फ समझाने के लिए मैंने आपको बताया है कि कैसे सबसेट का मतलब होता है। ओके, अब हम स्टार्ट करते हैं। तो आ, इसके लिए देखते हैं कि क्या है, क्या क्या है, सारे ऑप्शंस को एक एक करके एक्सप्लोर करते हैं। तो बी एक सेट है जो कि इंटीजर का सेट है। तो रियल नंबर, सारे के सारे इंटीजर्स जो होते हैं रियल नंबर के अंदर आते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, इंटीजर का सेट हो सकता है। लेकिन अभी हम बचे हुई चीज़ों को देखेंगे। तो उसके लिए भी मैं एग्जाम्पल यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ है माइनस सिक्स और ये है सिक्स। अब बोला गया है कि इंटीजर्स है और इंटीजर क्या है, माइनस सिक्स से सिक्स के बीच में है। आ, ये रहा माइनस सिक्स और ये रहा सिक्स, और ये देखिए स्क्वायर ब्रैकेट है। स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब हो जाता है कि इसको इंक्लूड किया गया है। स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब होता है कि आपने उस, उन वैल्यूज़ को इंक्लूड कर लिया है, मतलब माइनस सिक्स भी आप ले रहे हैं और सिक्स भी ले रहे हैं। स्क्वायर ब्रैकेट का यही मतलब होता है। मैंने आपको सेट के दूसरे थ्योरीज में सिखाया हुआ है, तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग उसको ज़रूर रेफर करें। तो अगर माइनस सिक्स को भी इंक्लूड किया गया और सिक्स को भी इंक्लूड किया गया तो इंक्लूजन को कैसे दिखाते हैं, डार्क करके दिखाते हैं। ये रहा, डार्क कर दिया और बोला गया है कि इसके बीच में सभी वैल्यूज लेंगे हम, लेकिन वो इंटीजर होना चाहिए। तो इसके बीच में आ, कितना आएगा, माइनस फाइव भी आएगा और इससे पहले फाइव भी आएगा, जीरो भी आएगा। बात ही खत्म हो जाती है, आगे देखने की ज़रूरत ही नहीं है आपके लिए। इसलिए क्योंकि आप कह रहे हैं कि बी के अंदर हम वो लिखेंगे जो माइनस सिक्स से सिक्स के बीच बीच में है और इंटीजर होने चाहिए। इंटीजर से मुझे कोई परहेज नहीं है, लेकिन माइनस सिक्स से सिक्स के बीच में जो भी नंबर हम लिखेंगे वो कोई भी नंबर इस वाले सेट में नहीं आएगा, एम वाले में। मतलब मैं सिक्स टू टेन तो एग्जाम्पल के लिए लिखा था, मिटा देता हूँ। इसमें जो नंबर्स लिखे हुए हैं वो माइनस सिक्स से पहले के कोई भी वैल्यूज़ लिखे हुए हैं और सिक्स के बाद के कोई भी वैल्यूज़ लिखे हुए हैं, लेकिन माइनस सिक्स से सिक्स के बीच का कोई भी वैल्यू उसमें नहीं लिखा हुआ है। और आप जब सबसेट बना रहे हैं तो वही वैल्यूज लिख रहे हैं, तो ये नहीं हो सकता। मैंने आपको बताया कि सबसेट जो होगा वो इसमें जो लिखा हुआ है उसी में से आप कोई उठा के रख सकते हैं, सारा का सारा भी रख सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसके अलावा आप नहीं रख सकते। और आप जो यहाँ रखने की कोशिश कर रहे हैं इसके अलावा रख रहे हैं, माइनस सिक्स से सिक्स के बीच की सारी वैल्यूज रख रहे हैं जो कि इसके अंदर है ही नहीं, तो ये सबसेट नहीं हो सकता। पहला वाला ऑप्शन गलत हो गया। अब हम आते हैं सेकंड पे। सेकंड वाला है इसमें माइनस सिक्स से सिक्स के बीच में, फिर से वही है। इस बार फर्क यह है कि इस बार माइनस सिक्स को इंक्लूड नहीं किया गया है। आपको बताया है कि अगर पेरेंथेसिस लगा हुआ है, मतलब अगर ऐसा ब्रैकेट है तो इसका मतलब ये दोनों इंक्लूड नहीं होता, सिर्फ इतना ही मतलब है। अगर नंबर लाइन पे देखा जाए इसको तो ये है माइनस सिक्स, ये है सिक्स। अगर ये वाला ब्रैकेट लगा हुआ तो इसका मतलब है कि माइनस सिक्स को नहीं लिया जाएगा एंड सिक्स को भी नहीं लिया जाएगा और इसके बीच के सभी नंबर्स को लिया जाएगा। लेकिन इसके बीच के सभी नंबर्स में कौन से नंबर्स हैं, यहाँ इंटीजर हैं, रियल नंबर नहीं है। तो इंटीजर्स को आप ले सकते हैं minus five, minus four, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, four, five. Six आप नहीं ले सकते, माइनस सिक्स आप नहीं ले सकते। फिर से वही दिक्कत आएगी क्योंकि जो ओरिजिनल सेट है उसमें इसके बीच का तो कोई नंबर है ही नहीं और आप सबसेट बना रहे हैं उन्हीं नंबर्स को लेकर के। तो जो पहले वाले सवाल, जो पहले वाले ऑप्शन में मैंने आंसर दिया था, सेम आंसर इसमें भी है कि बीच की कोई भी वैल्यू हम सबसेट में ले ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि वो मेन जो हमारा सेट बना है उसके अंदर नहीं आता है। ओके, आ, मैं थर्ड वाला एग्जाम्पल, थर्ड वाला अब ऑप्शन करता हूँ, तो ये गड़बड़ है। अच्छा, एक और बात यहाँ बता देना चाहता हूँ जो आ, शायद उस पुरानी वीडियोस को नहीं देख पाए होंगे उनके लिए कि माइनस सिक्स कॉमा सिक्स अगर इंक्लूड नहीं करना है तो उसके लिए आप इस ब्रैकेट का भी इस्तेमाल करते हैं। इस ये अक्सर देख के लगता है कि ये गलत हो गया है, ये गलती से मिसप्रिंट है, बट ऐसा नहीं है। उल्टा अगर लगा हुआ है मतलब माइनस सिक्स और सिक्स आप इंक्लूड नहीं करेंगे, इसका यही मतलब होता है। अब मैं थर्ड वाला ऑप्शन की तरफ जाता हूँ, तो सेकंड वाला ऑप्शन गल, गलत है, थर्ड वाले ऑप्शन की तरफ जाता हूँ। बोला गया माइनस इन्फिनिटी से माइनस सिक्स तक, तो थर्ड वाला ऑप्शन है हमारे पास माइनस सिक्स और ये रहा सिक्स। बोला गया माइनस इन्फिनिटी से लेके माइनस सिक्स तक आप कुछ भी ले सकते हैं, इंक्लूडेड नहीं है। और सिक्स से लेकर के इन्फिनिटी तक आप कुछ भी लिख सकते हैं, इंक्लूडेड नहीं है। बीच में आप कोई भी चीज़ नहीं लिख सकते, मतलब दिया ही नहीं है आपको। यूनियन है, यूनियन मतलब यहाँ से यहाँ तक में आपको जो अच्छा लगता हो, श्रद्धा हो आपकी, लिखिए, यूज़ करिए, या सिक्स से आगे की जो आपकी इच्छा हो आप यूज़ करिए। करना चाहते हैं करिए, नहीं करना चाहते मत करिए, आपकी मर्जी है, लेकिन आप कोई भी कर सकते हैं। और जो हमारा ओरिजिनल सेट था वो क्या था, वो भी तो यही कह रहा था कि माइनस सिक्स से छोटा हम कुछ भी कर सकते हैं और सिक्स से बड़ा हम कुछ भी कर सकते हैं। माइनस सिक्स और सिक्स इंक्लूडेड नहीं है। तो ये और इसमें क्या फ़र्क है? यही फ़र्क है कि इसमें रियल नंबर हम कोई भी रख सकते थे, डेसिमल वाले भी नंबर रख सकते थे, रूट वाले भी रख सकते थे, और इसमें हम ये सारे नंबर्स नहीं रख सकते। हम रखेंगे माइनस सिक्स से छोटा ही, लेकिन सारे इंटीजर्स रखेंगे। मैं एग्जाम्पल देके आपको दिखाता हूँ।
कि जो एम सेट है उसमें क्या बना हुआ है। सेट एम में लिखा हुआ है, मैं लिख देता हूँ डॉट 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 लिखा हुआ जैसे मान लेते हैं माइनस सेवन है, minus seven minus six point nine nine है, minus six point eight seven है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, minus six point five zero है, माइनस सिक्स भी है, ठीक है, ये सारे नंबर्स हैं। ये हमारा सेट है। यूनियन कॉमा सिक्स से आगे के नंबर्स है, तो माइनस सिक्स नहीं लेना है क्योंकि वो इंक्लूडेड नहीं है, तो मैं माइनस सिक्स को हटा देता हूँ। माइनस सिक्स, आप minus six point zero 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 one ले सकते हैं, minus six point zero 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 one आप ले सकते हैं। याद रखिएगा लेफ्ट साइड में minus six point zero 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 one इधर होगा और लेफ्ट में होगा, आगे नहीं होगा, आगे तो minus five point nine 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 होगा। एनीवे, तो ये आप ले सकते हैं। उसके बाद बोला गया सिक्स से ऊपर के कोई भी नंबर ले सकते हैं, सिक्स नहीं तो six point zero one, six point zero zero one, six point five and seven, seven point five या eight point nine, nine and so on, इस तरह का कोई भी नंबर आप रख सकते हैं। तो इसकी जगह जब आप एक दूसरा सेट बना रहे हैं जो ऑप्शन में दे रखा है बी, वो दे रखा है कि जी आप माइनस सिक्स से छोटा कुछ भी ले सकते हैं, तो डॉट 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 मान लेते हैं माइनस सेवन ले लेते हैं, minus eight, minus seven, minus six आप नहीं ले सकते। आ, तो फिर ठीक है यूनियन फिर हम लिखेंगे seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, dot dot dot. अब ये जो नंबर्स आपको दिख रहे हैं सेट बी में, ये इन्हीं में से कोई ना कोई नंबर्स होंगे, इन्हीं में से होंगे। हो सकता है वो मैंने यहाँ ना लिखे हों, लेकिन इन्हीं में से होगा। माइनस सेवन है, माइनस एट भी कहीं ना कहीं होगा, माइनस नाइन भी इस वाले सेट में दिखेगा, और इसके अंदर यही सारे नंबर्स को लिखे गए हैं, बट इसमें डेसिमल वाले नंबर्स हमने नहीं लिखे हैं, सिर्फ इंटीजर्स लिखे हैं। सिर्फ इंटीजर का मतलब ये हो गया कि आप डेसिमल वाले नंबर्स को छोड़ करके, रूट वाले नंबर को छोड़ करके आपने सारा का सारा नंबर इसमें लिखा। तो सबसेट का मतलब भी यही होता है। चलिए मैं आपको इसको इसी तो ये इनफैक्ट ये सवाल आपका, इस सवाल का जवाब यही है, यही वाला इसका आंसर है। ये आंसर है कि नहीं है ये भी चेक कर लेते हैं। हो सकता है कि मल्टीपल आंसर क्वेश्चन हो, ये भी तो चेक हो सकता है। तो देखिए इस वाले में और इस वाले में क्या फ़र्क है। इस वाले में फ़र्क है माइनस सिक्स और सिक्स लिया गया है, इस वाले में नहीं लिया गया है। तो देखते हैं अगर माइनस सिक्स लिया जाएगा तो क्या दिक्कत आएगी इसमें। अगर मैं इसमें देखिए ओरिजिनल में जो हमें बोला गया, जो सेट बना के दिया गया है, रियल नंबर का जो सेट हमें दिया गया है यहाँ पे माइनस सिक्स से छोटा और माइनस सिक्स से छोटा और सिक्स से बड़ा, उसमें आप चेक करें, उसमें माइनस सिक्स और सिक्स नहीं लिया गया है। और जब आप सबसेट बनाएंगे उसमें अगर आप माइनस सिक्स ले लेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। मैंने आपको बताया था कि सबसेट जो होगा वो हमेशा जो ओरिजिनल सेट है उसका ही टुकड़ा होगा। तो अगर ओरिजिनल सेट में ही माइनस सिक्स और सिक्स नहीं है तो सबसेट में आप माइनस सिक्स कैसे रख सकते हैं, रख ही नहीं सकते, इसीलिए ये आंसर वैलिड नहीं है। तो इसका आंसर थर्ड वाला ऑप्शन होगा जो मैंने टिक कर दिया है, फोर्थ ऑप्शन नहीं होगा। मैं एक काम करता हूँ, इसको डेसिमल्स को समझाने के लिए और इसी बहाने एक छोटा सा सबसेट का एग्जाम्पल दे देता हूँ सो that कि आपके लिए और क्लैरिटी आ जाए। तो मैं क्या करता हूँ, एक सेट लेता हूँ एम, इस बार भी एम ही बनाता हूँ सो that कि आई आपको समझ कम आ, मैं इसमें लूँगा, मैं ले लेता हूँ इसमें minus seven point five, minus seven. मैं डेसिमल के नंबर को बस मियरली रिप्रेजेंट करने के लिए ले रहा हूँ, इसलिए क्योंकि अगर मुझे रियल नंबर लिखना हो तब तो असंभव है, मैं लिख ही नहीं पाऊंगा, कोई भी नहीं लिख पाएगा रियल नंबर्स के वैल्यूज़ को, क्योंकि minus seven point five, minus seven point five five, minus seven point zero one five, minus seven point zero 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 one, minus seven point zero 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 one, तो कितना लिखते रहिएगा। दो नंबर्स के बीच में इनफाइनाइट नंबर ऑफ नंबर्स है, दो नंबर के बीच में इनफाइनाइट नंबर ऑफ नंबर्स है, तो मैं क्या बैठ के इनफाइनाइट नंबर्स आपके लिए लिखूं? आप समझ ही नहीं पाएंगे फिर भी, तो कोई सेंस नहीं बनता। इसलिए मैं एक सिंबॉलिक तरीके से तीन चार नंबर्स को लिख लेता हूं, फिर उसका सबसेट बना के दिखाता हूं ताकि आपको मतलब समझ में आए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। तो minus seven point five, minus seven, फिर मैं ले लेता हूँ माइनस सिक्स पॉइंट फाइव, और माइनस सिक्स नहीं लूँगा, फिर लूँगा सिक्स पॉइंट फाइव एंड सेवन, ठीक है। ये सिंबॉलिकली मैंने जो डेसिमल्स में नंबर लिए हैं ये सिंबॉलिकली है, ये ये दिखाता है कि सिंबल्स वाले, मतलब सॉरी डेसिमल वाले नंबर्स भी हम इंक्लूड करेंगे, बस इतना ही है। वो कोई भी डेसिमल हो सकता है, सिक्स पॉइंट फोर भी हो सकता है, six point three and so on, कुछ भी हो सकता है। अब इससे जो सबसेट बनेगा, सबसेट जो बनेगा एस, वो ऐसा बन सकता है माइनस सेवन पॉइंट फाइव, ऐसा भी बन सकता है माइनस सेवन, ऐसा भी बन सकता है माइनस सिक्स पॉइंट फाइव, ऐसा भी हो सकता है कि सिर्फ सिक्स पॉइंट फाइव हो, ऐसा भी हो सकता है सेवन हो, ऐसा भी हो सकता है कि माइनस सेवन पॉइंट फाइव से कॉमा माइनस सेवन हो। ये सारी चीज़ें सबसेट में आएंगी, लेकिन कभी ऐसा नहीं हो सकता, दिस इज़ नॉट पॉसिबल. मैं मार्क कर देता हूँ उसके, दिस इज़ नॉट पॉसिबल कि मैं लिख दूँ minus seven point five comma six, ये लिख दूँ, ये नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि सिक्स इसके अंदर है ही नहीं, कहीं कहीं नहीं है सिक्स, तो नहीं है तो आप उसको नहीं लिख सकते सबसेट में। है तो आप उसको कम करके जरूर लिख सकते हो, बट ज़्यादा करके नहीं लिख सकते। इसका एक मैं दूसरा एग्जाम्पल देता हूं जिसकी जरूरत आपको बहुत बार पड़ेगी। एक हम नंबर लाइन बना लेते हैं, उस नंबर लाइन पे दो पॉइंट्स मार्क कर देता हूं, आसान पॉइंट्स मार्क करता हूं जिससे कि आप समझ सकें, वन से लेके फाइव तक, ठीक है। वन इंक्लूडेड नहीं है, या चलिए वन को इंक्लूड कर देते हैं और फाइव को भी इंक्लूड कर देते हैं, और बोला गया है कि एक नंबर एक्स जो इसके बीच में है, वन से लेके फाइव तक है, मतलब वन भी ले, ले सकते हैं और फाइव भी ले सकते हैं, इसके बीच में कुछ भी है। तो मैं इसके लिए एक सेट बना देता हूँ ए, और इस सेट के अंदर मैं लिख देता हूँ कि भाई वन से लेकर के, सॉरी स्क्वायर ब्रैकेट होगा, वन से लेके फाइव तक कोई भी नंबर ये हो सकता है। अब बोला गया इसका आप सबसेट तैयार कीजिए, तो इसका सबसेट ए खुद ही है, ए जो सेट है ये भी इसका सबसेट हो सकता है, मतलब वन से लेके फाइव तक पूरा का पूरा, हर सेट खुद का सबसेट होता है। इसके अलावा और भी हो सकते हैं। इसके अलावा ऐसा हो सकता है कि वन से स्टार्ट करूँ और फाइव तक जाऊँ और फाइव को इंक्लूड ना करूँ, फाइव को इंक्लूड ना करूँ। क्यों? क्योंकि फाइव तक गया मैं फाइव से कम भी ले लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये भी इसका सबसेट हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि वन से स्टार्ट करूँ और फाइव तक मैं जाऊँ और फाइव को इंक्लूड कर लूँ, ये भी इसका सबसेट हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि मैं टू से स्टार्ट करूँ और थ्री तक जाऊँ और दोनों ना लूँ, ये भी हो सकता है। टू यहाँ पे होगा और थ्री कहीं यहाँ पे होगा, इसके बीच में मैं, मैं ले सकता हूँ। यहाँ से यहाँ के बीच का मैं कोई भी नंबर ले सकता हूँ, एक नंबर ले सकता हूँ या पेयर ऑफ नंबर ले सकता हूँ या ग्रुप ऑफ नंबर्स ले सकता हूँ और उसका एक सबसेट बना सकता हूँ। लेकिन जो सबसेट बनेगा वो इसके बीच का ही हिस्सा होगा या मैक्सिमम यहीं तक का हिस्सा होगा, इसके बाहर जाने का तो सवाल ही नहीं उठता। अब आ, ऐसा भी कर सकता हूं कि मैं टू से स्टार्ट करूं और फाइव तक जाऊं। ऐसा भी हो सकता है कि टू से स्टार्ट करूं, फाइव को इंक्लूड ना करूं, लेकिन फाइव तक जाऊं, एंड सो ऑन। ऐसे जितने आप, अगर आपको ये समझ में आ गया इसके बीच का तो आप समझ गए होंगे। लेकिन इसके दूसरा, इसके उलट मैं एक दूसरा एग्जाम्पल लेता हूं आपके लिए। ये एक पॉइंट है और ये एक पॉइंट है, फिर से वही है, ये वन है और ये फाइव है, दिस इज वन राइट, ये वन आप समझ, फिर से वही है। इस बार फर्क ये है कि वन एंड फाइव इंक्लूडेड नहीं है, तो जब इंक्लूड नहीं होता तो उस पर हम लोग सिर्फ सर्कल लगाते हैं और कुछ नहीं करते। सर्कल लगा के इसको हम कवर कर देंगे, इसका मतलब वन से फाइव तक के बीच में सारे नंबर्स हैं, वन एंड फाइव नहीं है। अब बोलेगा इसका आप सबसेट बनाइए, तो सबसे पहले मैं ए लिख लेता हूं, या बी लिख लेता हूं, B, B equals to one comma five और वन कॉमा फाइव। आप कुछ कैसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब जब मैं इसका सबसेट बनाऊंगा तो ऐसा हो सकता है कि एस एक सबसेट है जो कि वन कॉमा फाइव खुद ही हो, जो सेट है वही हो, बिल्कुल संभव है। ऐसा हो सकता है कि वन कॉमा फोर हो, ऐसा भी हो सकता है कि four point nine nine comma five हो और दोनों ही इंक्लूड, फोर पॉइंट नाइन नाइन को इंक्लूड कर लेता हूँ, फाइव को नहीं करता हूँ, मतलब कोई प्लान करके नहीं कर रहा हूँ, बस ये देख रहा हूँ कि क्या इंक्लूड, तो फोर पॉइंट नाइन नाइन तो इसके बीच में ही आता है ना, तो इसलिए। ओके, अब मैं देख रहा हूँ कि एक दूसरा ले लेता हूँ, वन भी ले लेता हूँ एंड फाइव नहीं लेता, ये इसका सबसेट नहीं।
क्यों नहीं होगा? क्योंकि देखिए जो ओरिजिनल सेट है उसमें वन एंड फाइव इंक्लूडेड नहीं है, वन एंड फाइव इंक्लूडेड नहीं है, लेकिन आपने मतलब वन उसमें नहीं लिया गया है, लेकिन आपने जब लिया है तो उसमें वन ले लिया, तो वन जो ओरिजिनल सेट था जिसमें नहीं था आपने अपनी मर्जी से उसको इंसर्ट कर दिया है, इसीलिए ये सबसेट नहीं होगा। अगर उसके बीच का ही कोई वैल्यू होता तो वो सबसेट होता, कोई दिक्कत नहीं है, जो कि मैं अभी आपको दिखा भी रहा हूँ यहाँ। तो उम्मीद है कि आप सबसेट को समझ गए होंगे कि कैसे हम लोग देखते हैं और सॉल्व करते हैं। चलिए मैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ चलता हूँ। क्वेश्चन तो मैंने एक ही सॉल्व किया, लेकिन उम्मीद करता हूँ कि मैंने पूरे कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर दिए हैं। नाउ अब देखते हैं, two finite sets A and B are such, दो फाइनाइट सेट हमारे पास ए और बी, और वो कुछ इस तरह से है, A and B are such that the total number of subsets of A is 56 more than the total number of subsets of B. Okay, A का जो सबसेट है, subset of A, subset of A is more than, ये 56 मोर देन है, 56 इसमें ज्यादा है, इसमें ज्यादा है। और प-, चलो पहले मैं इधर सब, सबसेट ऑफ बी भी लिख लेता हूं, तब ठीक रहेगा। सबसेट ऑफ बी, बी। अब बोला गया है कि subset of A is 50 more than, 56 more than subset of B. तो सबसेट ऑफ बी अगर ये, चलिए मैं इसको और आसान एग्जांपल से लीड करता हूं, सबसेट में शायद आप लोगों को दिक्कत हो। Uh, your father's age, father's age is 26 year more than yours age is equals to yours age, yours age. तो आपके फादर साहब की उम्र 26 ज्यादा है आपसे, तो किधर जोड़ना चाहिए मुझे 26? आपकी तरफ जोड़ूँगा या आपके फादर की तरफ जोड़ूँगा? देखिए आपके फादर में ज्यादा है, ये बात मैं मानता हूँ, लेकिन अगर मुझे इक्वल दिखानी है तो अगर मैं फादर में फिर से जोड़ दूँ, मान लेते हैं आपके, आपकी उम्र, अ, एज्यूम कर लेते हैं 20 है, तो आपके फादर की उम्र कितनी हो जाएगी? अ, 26 है, अ, ईयर ज़्यादा है, तो मान लेते हैं कि वो 46 हो गए, 46 और आपकी 20 है, हो गया। लेकिन अगर बीच में इक्वल टू का साइन है तो आपको क्या लगता है, इधर अगर मैं फिर से इधर 26 जोड़ दूँगा तो बराबर हो जाएँगे आप? ऑफ कोर्स नहीं। तो अगर मुझे दोनों को इक्वल करना है तो आपकी एज में जिसकी एज कम है उधर जोड़नी पड़ेगी मुझे, तो 26 ईयर आप में जोड़ूँगा तब ये दोनों बराबर होंगे, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे भी है कि सबसेट ए जो है 56 ज्यादा है, है ना, किससे ज्यादा है? बी से ज्यादा, तो बी में कम है तो बी में आप जोड़ दीजिए 56। ये, ये आप ऐसा भी कर सकते थे, subset A minus subset B is equal to 56, आपकी मर्जी है, एक ही बात है। तो, तो ये हमने कर लिया। अब हम डिस्कस करते हैं कि सबसेट, किसी भी सेट का सबसेट कितना होता है। तो किसी भी सेट के जो सबसेट तैयार होते हैं वो two to the power of n number of subsets होते हैं। कोई भी सेट हो, अगर उसके अगर मुझे सबसेट तैयार करने हो या total number of elements of power set देखना हो तो वो two to the power of n होता है। याद रखिएगा ये चीज़। मतलब अगर एक सेट है हमारे पास ए जिसमें तीन एलिमेंट है ए बी सी और अगर मुझे इसका सबसेट तैयार करना हो तो इसका टोटल नंबर ऑफ़ सबसेट होगा two to the power of three which is equal to eight eight subsets इसके होंगे, ये ध्यान रखिएगा। और एट ही पावर सेट के एलिमेंट्स भी होंगे। ओके इसके लिए आप मेरे पुराने वीडियोस को देख सकते हैं सेट का रेफरेंस के लिए आपको पूरा इन सब चीज़ों का एक्सप्लेनेशन अच्छे से मिल जाएगा। तो सबसेट ऑफ़ ए हमारे पास मान लेते हैं कि उसमें एन नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स है। Okay n number of elements है। Let us assume ए के अंदर एन, यहाँ थ्री लिया मैंने, वहाँ n number of elements assume कर लेता हूँ, तो ये हो जाएगा two to the power of n. B के अंदर मैं मान लेता हूँ एम नंबर या एक्स नंबर ऑफ़ एलिमेंट है, तो two to the power of x plus fifty six, ठीक है। अब इस तरह के क्वेश्चन में जो आंसर दिया होता है ना, उसको प्लग करके ज़्यादा अच्छा रहता है, लेकिन अगर आप कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे तो लंबा हो जाएगा, बस यही है। तो two to the power of n minus two to the power of x equals to fifty six. आप दोनों से कॉमन निकालेंगे, क्या कॉमन निकालेंगे, क्योंकि ये कम है ये छोटा है तो जाहिर सी बात है एन बड़ा होगा, तो एक्स मान लेते हैं उससे एक दो जो भी ये कम होगा। तो एक काम करते हैं, आसान भाषा में रखता हूँ, हम इन, इस पूरे को two to the power of x से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, ऐसा। तो ये अगर आप two to the power of x common निकालेंगे, इसकी जगह अगर आप two to the power of x से डिवाइड करेंगे, लेकिन फिर ठीक है एक ही बात रह जाएगी, चलिए ऐसे लिख देते हैं, two to the power of n minus x minus one, अलग अलग सेपरेट कर लिया, is equal to fifty six upon two to the power of x है, तो इधर कर देंगे तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा टू, ठीक है, ऐसा आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको इसी फॉर्म में लिखेंगे, इसको लिखेंगे एट मल्टीप्लाइड बाय सेवन। ये देखिए, अगर मान लेते हैं ये एक वैल्यू है तो ये उससे एक कम है, तो इसलिए मैंने एट इंटू सेवन लिख दिया। अब इसको हमें मैनिपुलेट करना पड़ेगा, तो ये मैनिपुलेशंस आप परम्यूटेशन कॉम्बिनेशंस या बाइनोमियल में आपको सिखाऊँगा मैं, उस दौरान आप सीखिएगा कि कैसे हम मैनिपुलेट करके निकाल सकते हैं। अभी भी निकाल सकते हैं, इतनी भी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मेरा मानना है कि इससे ज़्यादा इस, इसमें बाइनोमियल थ्योरम के दौरान मैं आपको मैनिपुलेशन सिखाऊँगा। मैं आपको बता रहा था कि इस तरह से हम लोग इसको कर सकते हैं। फिलहाल मैं आपको जो बताने वाला हूँ वो यहाँ पे है कि अब आप क्या करेंगे, इन वैल्यूज़ को प्लग करके ना आंसर्स को देख लेंगे, क्योंकि ऑब्जेक्टिव है, आप वैल्यूज़ को प्लग करेंगे। वैल्यूज़ को प्लग करेंगे तो two to the power of, मान लेते हैं एक सिक्स है और minus two to the power of three है, देखते हैं कि फिफ्टी सिक्स आता है कि नहीं आता, चेक कर लेते हैं। तो two to the power of six आप कैलकुलेट कर सकते हैं।
फोर फोर जस्ट टू टू जब sorry two to the power of six है तो फोर फोर जो सिक्सटीन फोर जो sixty four so this is sixty four minus eight which is equal to fifty six this is correct आप कहेंगे ऐसा तो सब में होगा, देख लेते हैं ना करके, जो आप कह रहे हैं वो मुझे कहने की जरूरत ही नहीं है, आप करके खुद ही ट्राई कर सकते हैं। तो two to the power of eight minus two to the power of four, let's check. Two to the power of eight is sixty four multiplied by four which is two fifty six, two hundred and fifty six minus two to the power of four which is sixteen. आप देख लीजिए कि सेम है कि नहीं। एंड सिमिलरली आप seven comma one, eight comma three भी प्लग करके देख सकते हैं, आपको पता लग जाएगा कि ये फिफ्टी सिक्स किसी में भी नहीं आएगा सिवाय सिक्स कॉमा थ्री में। तो ऐसे सवालों का जवाब हम लोग इस तरह से थोड़ा सा अकल से काम लेंगे कि फटाफट हम बना सकें। ओके, अब हम लोग आते हैं, ये Venn Diagram से जुड़े हुए क्वेश्चंस हैं, या फिर आप कह लीजिए कि सिंपल फॉर्मूला से जुड़े हुए क्वेश्चंस हैं। तो अभी हम लोग इसको सॉल्व करेंगे और विश्वास करता हूँ कि इसके बाद आप लोग पूरी तरह से एक्सपर्ट हो जाएंगे इसके, मतलब एक्सपर्ट ना भी हो तो आप अच्छे से सवाल को बना पाएंगे, समझ पाएंगे कि हम कैसे भी करके मैनिपुलेशंस हमें करने होते हैं और कैसे करेंगे। देखिए बोला गया in a class of thirty students, मैं चलिए ठीक है कर लेता हूँ। In a class, in a class thirty students took physics, तीस बच्चों ने फिजिक्स लिया है, तो आप उसको लिखेंगे N of P, N of P equals to thirty. अब एन ऑफ पी की जगह अगर आप चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, only P equals to thirty. मैंने एक वीडियो में, मेरे ख्याल से लास्ट वाले वीडियो में ये बताया है कि कार्डिनलिटी को रिप्रेजेंट करने का ये एक और तरीका होता है जिससे हम कार्डिनलिटी रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब फिजिक्स वाले घर में या फिजिक्स वाले रूम में कितने स्टूडेंट्स हैं या फिजिक्स वाले क्लासरूम में कितने स्टूडेंट्स हैं, तीस, उसको रिप्रेजेंट करने का एक तरीका तो ये होता है जिसमें हम कहते हैं कि number of elements in physics या cardinality of the physics set is thirty. और उसी को रिप्रेजेंट करने का दूसरा तरीका होता है कि दो डंडे हम लगा लेते हैं पी इक्वल्स टू थर्टी, ऐसा कर देंगे तो भी फिजिक्स का ही सेट रिप्रेजेंट होगा। ओके, तो थर्टी स्टूडेंट्स टुक फिजिक्स, ये हो गया। ट्वेंटी फाइव टुक बायोलॉजी, तो हम लिखेंगे twenty five biology, this is equals to twenty five, लिख सकते हैं N of B equals to five, ठीक है। And five took neither, how many students are there in the class? बोला गया कि पांच ने कुछ भी नहीं लिया है, आपको बताना है कि कितने स्टूडेंट्स टोटल क्लास में हैं हमारे। ठीक है जी, देखते हैं। तो अगर आप देखेंगे एंड टेन टुक बोथ, अच्छा ये तो पढ़ा ही नहीं, एंड टेन टुक बोथ, दस बच्चों ने दोनों लिया है, फिजिक्स भी लिया है एंड आ, क्या बोलते हैं उसको, बायो भी लिया है, दोनों लिया है। तो physics and bio, physics and bio ten, ठीक है। पांच ने कुछ भी नहीं लिया है, उसको हम थोड़ी देर के लिए साइलेंट रखें। देखिए फिजिक्स के स्टूडेंट्स प्लस बायो के स्टूडेंट्स मिला के 55 हो जाएँगे। मुझे विश्वास है कि ये बात आप मानेंगे। फिजिक्स का स्टूडेंट जो है प्लस बायो का स्टूडेंट्स, इसको मिला के 55 हो जाएगा। ओके, आगे देखते हैं, ये हो जाएगा तो कर लेते हैं आगे में। तो अगर हम चाहें, चाहे नहीं, आगे कर देता हूँ, तो सर्कल बना लेते हैं इन इंफॉर्मेशंस के लिए और हम तो प्लॉट करते हैं फिजिक्स बायो और सॉल्व करते हैं। देखिए क्या बोला गया, फिजिक्स के लिए कितने स्टूडेंट्स हैं, थर्टी। ये ओनली फिजिक्स नहीं बोला गया, सिर्फ फिजिक्स बोला गया, ठीक है। दोनों कितने हैं, फिजिक्स एंड बायोलॉजी में कितने हैं, टेन। फिजिक्स और बायोलॉजी का कौन सा एरिया दिखा रहा है यहाँ पे, इंटरसेक्शन। जो इंटरसेक्शन है ये फिजिक्स वाले भी हैं और बायो वाले भी हैं। तो सबसे पहले हम लोग कॉमन रीजन को मार्क करते हैं, बहुत आसान हो जाता है। कॉमन रीजन को आप सबसे पहले मार्क करने की कोशिश कीजिए, मतलब सबसे छोटे से आप धीरे धीरे करके बड़ा की तरफ जाएँगे। अब देखिए फिजिक्स में कितने हैं, थर्टी। थर्टी में से दस बच्चे तो ऐसे हैं जो फिजिक्स और बायो दोनों पढ़ रहे हैं, तो बीस बच गए ना। दूसरी भाषा में कहें तो ये तो पूरा फिजिक्स है ना, फिजिक्स में से दस तो यहाँ है, तो यहाँ पे कितना रह जाएगा, ट्वेंटी, क्योंकि टोटल कितना है फिजिक्स में, थर्टी। तो ये आपने दस लिख दिया और ये बीस। यहाँ पे अब देखते हैं कितना होगा। बायो में कितना है, ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव में से टेन तो ऐसा है जो फिजिक्स और बायो दोनों पढ़ रहा है। अब बचा कितना हमारे पास, फिफ्टीन। ये पूरा सेट किस चीज़ का है, बायो का है, ठीक है। अब लिख, अब हम आगे पढ़ते हैं, आगे क्या क्वेश्चन मिलेगा। बोला गया एंड फाइव टू नाइदर, पाँच ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कुछ भी नहीं लिया। तो कुछ भी नहीं लिया तो वो उसको हम लोग कहाँ दिखाएँगे, बाहर। फाइव। कायदे से, कायदे से तरीका ये होता है कि इसको दिखाने के लिए हम लोग एक बाहर में रेक्टेंगुलर बॉक्स बनाते हैं। ये मैंने जो कॉम्प्लीमेंट वाला एक्सरसाइज, जो कॉम्प्लीमेंट से जुड़ा हुआ जो टॉपिक मैंने पढ़ाया उसमें मैंने ये बात बताया है। कायदे से ये हमें बाहर में एक ऐसा बनाना चाहिए जो दिखाएगा कि इससे जो बच गया, इन दोनों सर्कल से जो बच जाएगा वो बाहर की तरफ होगा और वो कॉम्प्लीमेंट कहलाएगा, और ये रेक्टेंगुलर बॉक्स जो है यूनिवर्स कहलाएगा। ये मतलब जो बच गया वो इसी यूनिवर्स के अंदर रहेगा, ये इसका मतलब है। लेकिन मियरली मैंने अपने कन्वीनियंस के लिए वो नहीं बनाया था, तो अभी मैंने आपके लिए बना दिया सो that कि आपको कंफ्यूजन ना रहे। तो ये हमारे पास हो गया। अब आप देखिए इसमें अगर आप देखना चाहेंगे तो बहुत कुछ पता लगेगा। ये जो 20 है ये दिखा रहा है P माइनस बी का एरिया, या आप इसको P slash B भी कह सकते हैं। P slash B का मतलब होता है ओनली फिजिक्स या physics but not bio. This P minus B is physics but not bio.
ये 15 जो है, ये है हमारे पास 20। ये जो 15 है, this says bio but not physics, physics नहीं है, ठीक है। दूसरी भाषा में ये जो 15 है इसी को हम लोग ओनली बायो भी कह सकते हैं। This may also be said as only bio, सिर्फ बायो है ये, यहाँ पे ये दिख रहा है साफ साफ, इसीलिए इसको हम लोग कह सकते हैं only physics. This may be said as only physics. Okay, अब मुझसे सवाल पूछा गया कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बताइए, how many students are there in the class. बहुत ईजी है, देखिए हमें पता लग गया कि सिर्फ फिजिक्स पढ़ने वाले कितने हैं, 20। हमें ये भी पता लग गया केमिस्ट्री बायो पढ़ने वाले कितने हैं। हमें ये भी पता लग गया कि दोनों पढ़ने वाले कितने हैं, 10। हमें ये भी पता लग गया कि नहीं पढ़ने वाले, इनमें से कुछ भी नहीं पढ़ने वाले 5। जोड़ लीजिए, ये आपके टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हो जाएँगे 20, 20, 40 एंड 10 इज 50। 50 आपके पास टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, जिसमें कि 5 ऐसे भी हैं जो कुछ भी नहीं पढ़ रहे हैं। They don't study, they, they like they are not studying physics and bio both, कुछ भी नहीं पढ़ रहे हैं वो, नीदर फिजिक्स नॉर बायो। इसको अगर हमें लिखना हो तो हम ऐसे लिखते हैं, फिजिक्स भी बायो भी नहीं पढ़ रहे हैं एंड फिजिक्स भी नहीं पढ़ रहे हैं। This is how you write. And to solve this will be using De Morgan's law, but अभी मैं वो नहीं बता रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको रिप्रेजेंट करके बता रहा हूँ कि नाइदर फिजिक्स नॉर बायो को कैसे रिप्रेजेंट किया जाएगा। ये तरीका है लिखने का। तो आपके सवाल का जवाब मैंने आपको दे दिया। नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं। In a class of 55 students, 32 student took physics, 11 took both physics and bio and 7 took neither. तो मैं विश्वास करता हूं कि अब आप ये बना सकते हैं। ओके, देखिए इसमें बना देता हूं मैं। बोला गया in a class of 55 students, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, 55 है। बोला गया 32 टुक फिजिक्स, 32 जो है वो फिजिक्स लेता है, 11 took both physics and biology, biology and 7 took neither. How many students took biology but not physics? अगर इसका मैं डायग्राम बना करके बताने की कोशिश करूं Venn Diagram से, तो ऐसा है। बहुत बार Venn Diagram से बनाना डिफिकल्ट भी हो जाता है, ऐसा नहीं है कि आसान होता है, लेकिन most of the time Venn Diagram से आसान होता है। तो मैं मिक्स करके बनाता रहूंगा और बचे हुए चीज़ें आपके लिए छोड़ दूंगा कि आप Venn Diagram से बना के देखें, फॉर्मूला का यूज़ करके देखें, सो that कि आपकी प्रैक्टिस होती रहे। अब देखिए यहाँ पे टोटल 55 स्टूडेंट्स हैं, इसमें बोला गया 32 students took physics, 11 took both physics and bio. तो मैं सबसे पहले कॉमन वाला बना देता हूँ, 11, ठीक है। अगर 11 मेरे पास, ये फिजिक्स का हो गया, ये बायो का हो गया, ओके।
Eleven took both physics and bio and seven took neither. Thirty two student took physics. Thirty two जो है पूरा फिजिक्स है, तो फिजिक्स मतलब ये पूरा सर्कल, ये वाला मैं मार्क कलरिंग चेंज कर देता हूँ, ब्लू कर देता हूँ। ये ब्लू वाला जो सर्कल है ये हमारा थर्टी टू है, उसमें से इलेवन तो हमने यहाँ दे दिया, तो यहाँ पे कितना बचेगा, ट्वेंटी वन। अब ट्वेंटी वन वाला जो पोर्शन है ये क्या दिखाता है, ओनली फिजिक्स। ट्वेंटी वन दिखाता है ओनली फिजिक्स, ये सिर्फ फिजिक्स पढ़ रहा है। आप सोच रहे होंगे यार ये क्या है, थर्टी टू लिखा हुआ है यहाँ पे, थर्टी टू लिखा हुआ फिजिक्स पढ़ रहा है, ये नहीं लिख रहा है ओनली फिजिक्स पढ़ रहा है या बायो नहीं पढ़ रहा है, क्योंकि यहाँ दो ही सब्जेक्ट है इसलिए मैं ओनली वर्ड का यूज़ कर रहा हूँ। क्योंकि यहाँ पे अगर लिखा है फिजिक्स और बायो दो सब्जेक्ट है और उसमें लिखा है कि भाई ये ग्यारह ऐसे बच्चे हैं जो दोनों पढ़ रहा है, तो हमें तो पता है ना ग्यारह ऐसे बच्चे जो फिजिक्स और बायो दोनों पढ़ रहा है। अब फिजिक्स वाले टोटल फिजिक्स वालों में से ऐसे निकाल दो जो दोनों पढ़ रहा है, तो अब जो बच जाएगा वो क्या बचेगा, सिर्फ फिजिक्स पढ़ रहा है वो। तो ट्वेंटी वन जो है ओनली फिजिक्स पढ़ रहा है, तो हम लोग लिखेंगे कि twenty one only physics, only physics मतलब physics minus bio, they don't, they are not studying bio at all. तो वैसे स्टूडेंट्स हमारे पास ट्वेंटी वन है, आप N of P minus P लिख सकते हैं। याद रखिएगा ये ओनली वर्ड मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ, फिलहाल कोई गलती नहीं है, इसलिए भी यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ फिजिक्स और बायो सिर्फ दो ही सेट है। अगर तीन होता तब गड़बड़ हो जाती ये ओनली वर्ड यूज़ करने में मुझे, तब मुझे बहुत सावधानी बरतनी पड़ती। लेकिन फिलहाल मैं लिख रहा हूँ कि भाई ये सिर्फ फिजिक्स पढ़ रहा है, ठीक है, ऐसा पता लग गया मुझे। अब हम जानते हैं कि 11 प्लस 21 प्लस इसका नाम x रख देते हैं, ठीक है। और अगर कोई बाहर में एलिमेंट है, बाहर में मतलब जो इनमें से कुछ भी नहीं पढ़ रहा है, बदमाश बच्चा है, तो मैं इसको x रख देता हूँ। और बाहर में कोई बच्चा है, बाहर में है ना हमारे पास सेवन, टुक नाइदर सेवन। तो देखिए अभी जो बिल्कुल मैंने पीछे क्वेश्चन किया डिट्टो वैसा हुआ कि नहीं, देखिए डिट्टो यही हो गया ना, twenty plus ten plus fifteen plus five, देखिए twenty plus ten plus fifteen plus five equals to total number of students हो गया। इस जगह क्या है हमारे पास, ये फिफ्टीन दिया हुआ है, वहां पे इस जगह ब्लैंक है, भी आ जाएगा क्योंकि टोटल तो है ही हमारे पास। दिस इक्वल्स टू हमारे पास दे रखा है फिफ्टी फाइव। मुझे विश्वास है कि आप एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो the value of x would be x is fifty five minus seven minus twenty one minus eleven. तो हम कर लेते हैं, फिफ्टी फाइव माइनस सेवन कितना होता है, forty eight, minus twenty one minus eleven is minus thirty two, तो फोर्टी एट माइनस थर्टी टू कितना होगा, forty eight minus thirty two is sixteen. तो आपको x पता लग गया सिक्सटीन। और x आपने किसको मार्क किया है, यहाँ देख चेक कीजिए, x क्या है, ओनली बायो है, ओनली बायो। याद रखिएगा ओनली वर्ड इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि सिर्फ दो ही सब्जेक्ट है इसको, और आप सेफ साइड रहना चाहते हैं ताकि ज़्यादा सेट हो तो भी गलती ना हो, तो आप इसको कह सकते हैं कि बायो बट नॉट फिजिक्स। आप इसको लिखेंगे bio but not physics, but not.
ये कितने स्टूडेंट्स हैं? एक्स एक्स में कितना है? सिक्सटीन सिक्सटीन ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि बायो पढ़ रहे हैं बट फिजिक्स नहीं पढ़ रहे हैं। उम्मीद है कि ये समझ में आ गया होगा। Next in a class of sixty तो आपने देखा कि एक चीज़ हटा के दूसरा चीज़ आपको दे दिया जा रहा है। Okay in a class of sixty students total students हमारे पास सिक्सटी है, ठीक है। थर्टी फाइव स्टूडेंट्स टुक फिजिक्स तो फिजिक्स पढ़ने वाले थर्टी फाइव हैं तो फिजिक्स पढ़ने वाले थर्टी फाइव हैं। आप इसी को एन ऑफ़ पी भी लिख सकते हैं, मैं बार बार कह रहा हूँ कार्डिनलिटी ऑफ़ पी को दोनों तरीके से रिप्रेजेंट ये सेवन नहीं है, ये गलती से है। मॉड्यूलस जैसे लगाते हैं, वैसा साइन है ये। इक्वल्स टू थर्टी फाइव है। थर्टी टुक बायो तो बायो पढ़ने वाले हमारे पास थर्टी हैं, बायो पढ़ने वाले थर्टी हैं। ये मैंने दोनों बार बार लगा के दिखा रहा हूँ ताकि आप समझ जाइए कार्डिनलिटी को दोनों में से किसी भी तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। And ten took neither, how many took both physics and bio? Interesting. देखिए, in a class of sixty students thirty five took physics and thirty took bio. तीस बच्चे ऐसे हैं जो बायो ले रहे हैं और थर्टी फाइव बच्चे ऐसे हैं जो फिजिक्स ले रहे हैं और दस ऐसे हैं जो कुछ भी नहीं ले रहे हैं। Ten took neither, how many took both physics and bio? तो ठीक है जी, टोटल स्टूडेंट्स हम जरा यहाँ पे इससे गिन लेते हैं कि फिजिक्स लेने वाले और बायो लेने वाले कितने स्टूडेंट्स हैं, ये हम जान लेते हैं। इसमें ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे जो दोनों कॉमन होंगे, जो ओवरलैप कर रहे होंगे। तो मैं पढ़ता हूँ कि भाई physics union sorry physics union bio ऐसा लेने वाले कितने हैं। तो अगर आप इसका फॉर्मूला याद करेंगे तो ये होता है N of P plus N of B minus N of P intersection. ठीक है, तो एन ऑफ़ पी हमारे पास थर्टी फाइव है, एन ऑफ़ बी हमारे पास थर्टी है, पी इंटरसेक्शन बी कुछ भी नहीं हमें पता। और बोला गया and how many took both physics and bio, ये तो हमसे पूछा ही गया है फिजिक्स एंड बायो। तो एन ऑफ़ पी इंटरसेक्शन अगर आप इसको सॉल्व करेंगे, सो this is, अब पी यूनियन बी को क्या रखा जाए आपके हिसाब से, क्या रखना चाहिए मुझे बताइए। पी यूनियन बी को क्या रखना चाहिए आप लोग खुद बता सकते हैं, कोई आइडिया? पी यूनियन बी को आप क्या, तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये बन जाएगा हमारा ए यूनियन बी, ये तो मैंने आपको बोला ही है। देखिए ये जो आप कैलकुलेट करेंगे 35 और 30, ये यही दिखा रहा है। ए यूनियन बी का मतलब आप लोगों को रिपीटेडली मैंने बताया है, ये अगर मेरे पास फिजिक्स का सेट है और ये मेरे पास बायो का सेट है, बायो का सर्कल मैंने बना दिया। तो ए यूनियन बी का क्या मतलब होता है या पी यूनियन बी का क्या मतलब होता है? इसके अंदर रहने वाली चीज़ें, इसके अंदर रहने वाली चीज़ें और जो इंटरसेक्शन में है तो एक बार गिनेंगे, है ना? तो ओवरऑल ये पूरा का पूरा। तो फिजिक्स और बायो जब आप कह रहे हैं तो इसका मतलब यही तो है ना कि फिजिक्स पढ़ने वाले बच्चे, बायो पढ़ने वाले बच्चे और दोनों जो कॉमन है वो पढ़ने वाले बच्चे, सारे मतलब निकल जाते हैं। तो सब मिला के कितना आपके पास, सब मिला के आप देखेंगे सिक्सटी फाइव है, है इसमें तो कोई दो राय नहीं है। तो आप यहाँ पे लिख लीजिए सिक्सटी फाइव। तो सिक्सटी फाइव आपके पास टोटल स्टूडेंट्स हैं, जो टोटल स्टूडेंट्स नहीं है, टोटल तो आपके स्कूल में लिखा हुआ है कि कितने हैं, ये देखिए सिक्सटी टोटल स्टूडेंट्स हैं, जिसमें कि थर्टी फाइव और फिजिक्स पढ़ते हैं और बायो पढ़ते हैं थर्टी, थर्टी। तो सब मिला के जो पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं वो सिक्सटी फाइव हैं। इसमें से जाहिर सी बात है कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी होंगे जो ओवरलैप कर रहे होंगे, मतलब जो फिजिक्स भी पढ़ रहा है और बायो भी पढ़ रहा है। ओके, आगे बढ़ते हैं। इसमें बोला गया है कि साठ बच्चों का आपका क्लास है, दस बच्चे कुछ भी नहीं पढ़ रहे हैं उसमें, दस बच्चे कुछ भी नहीं पढ़ रहे हैं, तो पढ़ कितना, कितने बच्चे पढ़ रहे हैं? फिफ्टी फाइव ही तो टोटल पढ़ रहे हैं ना आपके यहाँ। तो टोटल आपके यहाँ कितना पढ़ रहे हैं? फिफ्टी फाइव। ठीक है, अब फिफ्टी फाइव ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो आपके यहाँ दरअसल में पढ़ाई कर रहे हैं। सॉरी सिक्सटी है, sixty minus ten is fifty, not fifty, pardon. पचास ऐसे बच्चे हैं जो आपके यहाँ दरअसल में पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन आपके यहाँ तो निकल रहा है कि सिक्सटी फाइव ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ाई कर रहे हैं। तो ये कैसे हुआ? साठ टोटल स्टूडेंट्स हैं, आप खुद सोचिए इस बारे में, साठ टोटल स्टूडेंट है एक क्लास में, उसमें से दस बच्चा पढ़ ही नहीं रहा, तो उसको तो साइड कर दीजिए। अब बच गए कितने? पचास, फिफ्टी। फिफ्टी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो दरअसल में पढ़ाई कर रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं वो? फिजिक्स एंड बायो दोनों पढ़ रहे हैं। मतलब कोई बच्चा फिजिक्स पढ़ रहा है सिर्फ, कोई बच्चा बायो पढ़ रहा है, कोई दोनों पढ़ रहा है, लेकिन उन सबको गिन के आया है आपके पास 65। तो आपको मन में शक हो रहा होगा ना कि ऐसा कैसे हो सकता है, पढ़ने वाले साठ ही हैं और हमारे पास 65। भाई ऐसा भी तो हो सकता है कि कोई बच्चे ओवरलैप कर रहे हो, मतलब फिजिक्स भी पढ़ रहा हो और बायो भी पढ़ रहा हो, तो उसकी गिनती तो दो बार हो रही होगी ना, उसकी गिनती तो दो बार हो रही होगी। तो आखिर ऐसे कितने बच्चे हैं? तो जब हमारे पास पचासी पढ़ने वाले बच्चे हैं और आपके पास 65 काउंटिंग आ रही है, तो डिफरेंस कितने का है? तो डिफरेंस है 65 माइनस फिफ्टी विच is पंद्रह ऐसे बच्चों का डिफरेंस है। तो क्या पंद्रह बच्चों का जो डिफरेंस आ रहा है वो गलत आ रहा है? आंसर है नहीं, सही आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। फर्क ये है कि ये पंद्रह ऐसे बच्चे हैं जो ओवरलैपिंग है, मतलब जो फिजिक्स और बायो दोनों में गिन लिए गए होंगे।
दोनों में ये गिन लिए गए होंगे। फिजिक्स वाले टीचर ने भी इनकी गिनती कर ली होगी और बायो वालों ने भी इनकी गिनती कर ली होगी। तो जब गए तो देखा कि तो ओवरलैप स्टूडेंट्स हैं, तो इसीलिए पंद्रह बच्चे ओवरलैपिंग स्टूडेंट्स हैं। तो पंद्रह ऐसे बच्चे हैं जो दरअसल में दोनों सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं। ठीक है, इसको आसान भाषा में रख देता हूं, मैं रिपीट कर देता हूं सो that कि आप समझ जाएं। देखिए इसमें बोला गया टोटल सिक्सटी स्टूडेंट्स हैं, दस स्टूडेंट जो है कुछ भी नहीं पढ़ रहा है। तो अब मैं इसको फ्रेश तरीके से बता रहा हूं आपको, दस कुछ भी नहीं पढ़ रहा है तो सिक्सटी माइनस टेन आप कर दीजिए तो पचास स्टूडेंट तो पहले ही हो गया आपके पास कि फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं जो टोटल में पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ने वाले बच्चे हैं ना, स्टडी स्टूडेंट है, ये स्टडी स्टूडेंट है या स्टडिंग कहना चाहिए, स्टडिंग स्टूडेंट। ओके, अब हमारे पास टोटल पचास बच्चे हैं जो एक्चुअली में पढ़ाई कर रहे हैं, लेकिन आंकड़ा जो डेटा है वो ये कह रहा है कि 35 स्टूडेंट्स फिजिक्स वाले हैं और 30 स्टूडेंट्स बायो बायो वाले हैं। तो आप दिमाग लगा सकते हैं ना कि टोटल जब 50 है तो इतने कैसे हो सकते हैं। इतना इसलिए हुआ होगा कि जो बच्चा फिजिक्स में जा रहा है वही उनमें से कुछ बच्चा केमिस्ट्री में जा रहा है, बायो में जा रहा है, तो ऐसे कितने बच्चे हो सकते हैं खुद सोचिए। टोटल पचासी हैं, आपके पास 65 है, तो ऐसा तो पंद्रह ही बच्चा एक्स्ट्रा है ना जिसका दरअसल डबल डबल जगह काउंटिंग हो रही है। तो वही तो पूछा गया है कि how many took both physics and bio, तो डबल कितने लोगों ने लिया है, तो हो गया, पता लग गया आपको 15। तो ये इसका आंसर है। मुझे उम्मीद है कि ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ जाते हैं। Okay, in a class of 40 students, 20 took mathematics, 18 took statistics, 16 took English, 7 took mathematics and statistics. अब इस तरह से अगर आप पढ़ के समझेंगे तो मुश्किल होगा। आप क्या करें, जब कभी भी तीन अलग-अलग सब्जेक्ट या तीन अलग-अलग टॉपिक दे देना तो आप Venn Diagram की तरफ ज़्यादा नज़र रखिए, Venn Diagram की तरफ ज़्यादा फोकस करिए। तो चलिए मैं तीन सर्कल बना देता हूँ आपके समझने के लिए, तीन सर्कल बना देता हूँ ताकि आप ढंग से समझ सकें। और तीसरा है हमारा वाइट कलर, उप्स, तीसरा सर्कल में वाइट कलर का। जितना आप Venn Diagram से जब कभी भी बड़ा हो तो आप Venn Diagram से समझने की ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें। और इस पर मैं नेमिंग कर देता हूँ ऑरेंज से, ए बी सी, जितने भी आपको दिख रहे हैं ना सब जगह भर दीजिए, ई एफ जी, ये आपने लिख दिया, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं एक एक करके। ये मैं बना देता हूँ मैथमेटिक्स, ये बना देता हूँ स्टैटिस्टिक्स, और ये क्या था, इंग्लिश था शायद, English, statistics and English, yes ये इंग्लिश है। ओके, अब इसमें बोला गया है ट्वेंटी टुक मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स वाले कौन से लोग हैं, ए ई जी डी, तो आप लिखेंगे यहाँ पे A plus E plus G plus D equals to twenty. ध्यान से देखिएगा, बहुत ईजी हो जाएगा ये। A plus E plus G plus D करेंगे तो पूरा मैथ्स हो जाएगा ना। अब आप कहिएगा ई तो सर ये मैथ्स और स्टैटिस्टिक्स, अच्छा इससे पहले कि मैं ये लिखूं पहले ये भी तो समझा दूं आप लोगों को कि ये कैसे काम कर रहा है। चलिए देखिए, ये ऐसा है कि यहाँ पे ये जो ई और जी आप देख रहे हैं, मैं छोटा सा यहाँ दोबारा बना लेता हूँ। ऐसा अगर ऐसा है तो ये वाला जो पोर्शन है ये दोनों में है। तो उसी तरह से ई और जी जो है ये मैथमेटिक्स वाले भी हैं, स्टैटिस्टिक्स वाले भी हैं। जी और एफ जो है वो इंग्लिश वाले भी हैं और स्टैटिस्टिक्स वाले भी हैं। डी और जी जो है वो मैथ्स वाले भी हैं और इंग्लिश वाले भी हैं। सिर्फ जी अगर आप देखेंगे तो ये व्हाइट से भी घिरा है, रेड से भी घिरा है और ब्लू से भी घिरा है। तो जी जो है ये मैथ्स भी पढ़ रहा है, स्टैटिस्टिक्स भी पढ़ रहा है और इंग्लिश भी पढ़ रहा है। ये इसका मतलब है। ए क्या पढ़ रहा है? ए सिर्फ मैथ्स पढ़ रहा है। बी क्या पढ़ रहा है? सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश पढ़ रहा है, ये स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहा है। सी क्या पढ़ रहा है? सिर्फ इंग्लिश पढ़ रहा है। एफ क्या पढ़ रहा है? ये मैथ्स, सॉरी इंग्लिश और स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहा है। जी क्या पढ़ रहा है? इंग्लिश और स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहा है। और साथ में ये एक अकेला है जो मैथ्स, स्टैटिस्टिक्स और इंग्लिश तीनों पढ़ रहा है, ये वाला जी। ठीक है, ओके। तो अब हम जरा आगे बढ़ते हैं। A plus E plus G plus D twenty हो गया, ये मैथ्स का हो गया। E B G F, E plus B plus G plus F equals to, ये किसका है? स्टैटिस्टिक्स का। देखते हैं स्टैटिस्टिक्स में कितने लोग हैं टोटल। एटीन टुक स्टैटिस्टिक्स, अट्ठारह हैं टोटल, एटीन, एटीन। आगे देखते हैं अब इंग्लिश में कितने, ये भी देख लेते हैं हम लोग। इंग्लिश में sixteen, eighteen took statistics, forty total and mathematics हो गया statistics, sixteen took English, okay. English वाला कितना है? D G C F, D plus G plus C plus F equals to sixteen. ये seven took mathematics and statistics, mathematics and statistics वाले सेवन है, E plus G, E plus G equals to seven, ये हो गया। Seven took mathematics and English, mathematics and English, mathematics and English वाले कितने हैं? D plus G, D plus G equals to seven, ये आ गया। Nine took English and statistics, English and statistics वाले कितने हैं? देखो G plus F, G plus F equals to nine, ये। और नेक्स्ट है three took all the three subjects, तीन ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने सब लिया है, तो सब वाले कितने हैं? G तो जी इक्वल्स टू थ्री मैंने आपको इससे पिछले वाले सवाल में, उससे पिछले में भी बताया कि हमेशा छोटे से बड़े की तरफ़ जाएँगे वैल्यू निकालते समय। सबसे पहले एकदम सबसे छोटा वैल्यू, फिर धीरे धीरे करके बड़ा। देखिए वही करना है इसमें। अब जो भी पूछा गया हम बाद में देख लेंगे ये सारी चीज़ें। पहले हम जी से एफ़ निकाल लेते हैं। जी की वैल्यू यहाँ प्लग कर देंगे, एफ़ की वैल्यू आ जाएगी। तो एफ़ कितनी आ जाएगी आप देखिए, यहाँ साइड में लिखता चला जाता हूँ मैं। एफ़ आ जाएगी मेरे पास, देखिए यहाँ पे जी को यहाँ रख देंगे तो नाइन माइनस थ्री कितना हो जाएगा, सिक्स। तो एफ़ हमारे पास सिक्स हो जाएगा। साइड हट जाता हूँ। ओके, अब एफ़ और जी दोनों आ गया। जी यहाँ रख लीजिए, तो जी अगर यहाँ रख लेंगे तो सेवन माइनस थ्री कितना हो जाएगा, फोर। तो डी हमारे पास आ गया four. D equals to F भी है और जी तो है ही, G equals to three. Okay, अब ई प्लस जी है, जी हमारे पास कितना है, थ्री है, तो ई कितना आ जाएगा, तो ई इक्वल्स टू फोर है ना। ओके, अब देखिए डी जी एफ ये तीनों आ चुका है। डी हमारे पास फोर है, जी थ्री है, तो फोर प्लस थ्री सेवन, और एफ हमारे पास कितना है, सिक्स है, तो सेवन प्लस सिक्स थर्टीन, तो सी हमारे पास आ जाएगा, तो सी की वैल्यू आ जाएगी sixteen minus thirteen is three. Simply आप ये सारी वैल्यू प्लग करके आप वैल्यू निकालते चले जाएँगे। अब देखते हैं बी, बी निकालते हैं यहाँ पे। बी देखिए E plus G plus F, E हमारे पास कितना है फोर, जी कितना है थ्री, फोर प्लस थ्री कितना हुआ सेवन, एफ कितना है six, seven and six thirteen, thirteen, eighteen minus thirteen five, तो बी हमारा फाइव आ गया। अब ए आ जाएगा, ई जी डी, ई है हमारे पास फोर, जी कितना है थ्री और डी कितना है फोर, तो four four eight, eight plus three is eleven, तो आपके पास ए आ जाएगा twenty minus eleven is nine, ये आपके पास आ गया पूरा, ठीक है, ये आ गया। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब इसमें पूछा क्या गया पहले ये जान लेते हैं। Okay, how many students are not taking any of these courses? Total students कितने हैं फोर्टी, टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं फोर्टी। ओके, तो फोर्टी में से हम एक एक करके सबको माइनस कर देते हैं, A plus B plus G इन सबको ऐड कर देते हैं, A plus B plus C plus D plus E plus F plus ये कर देंगे तो आ जाएगा हमारा forty total number of students है। और ये जो नंबर हमने लिए हैं इसको क्यों माइनस कर रहे हैं ये भी बता देता हूँ। ये जो हमने नंबर्स लिए हैं ये कुछ ना कुछ तो पढ़ रहे हैं ना यहाँ पे, ए मैथमेटिक्स पढ़ रहा है सिर्फ, बी सिर्फ स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहा है, सी सिर्फ इंग्लिश पढ़ रहा है, डी सिर्फ मैथमेटिक्स एंड इंग्लिश पढ़ रहा है, एफ दोनों पढ़ रहा है, जी तीनों पढ़ रहा है, ई मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहा है, एंड सो ऑन। कहने का मतलब ये सारी की सारी जो अल्फ़ाबेट्स हैं किसी ना किसी को तो दिखा रहा है ना कि ये कुछ ना कुछ पढ़ रहा है। तो अब यहाँ कुछ नहीं पढ़ने वाला तो नहीं है, नहीं पढ़ने वाला कहाँ होगा? ये हम यहाँ पे एक यूनिवर्सल सेट बनाएंगे और इधर कहीं नहीं पढ़ने वाला होगा बच्चा। इसलिए कहता हूँ पढ़ाई कर लीजिए, पढ़ाई कर लेंगे तो आप एलिनेट नहीं होंगे, बाहर की तरफ नहीं निकलेंगे कभी भी। ओके, तो A plus B plus C plus D, अब इन सब की वैल्यू को हम प्लग कर देते हैं। तो ये कितना है हमारे पास, नाइन, बी कितना है फाइव, सी कितना है थ्री, डी कितना है पता नहीं मुझे, अभी पीछे पीछे देखना पड़ेगा, ई कितना है फोर, एफ कितना है देखता हूँ पीछे, D B four, F six, G three, D B four, E B four, F six और जी थ्री। ऐड करके सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। दिस इज फोर्टी माइनस नौ, पाँच चौदह, तीन सत्रह, अच्छा डी बी ये कितना है, A B C D, D कितना है, डी तो मैंने निकाला है, A let me write it, D four है, डी फोर है, ई कितना है, कहीं गलत ना हो जाए ना, इसलिए दोबारा चेक कर ले रहा हूँ, ई फोर है, एफ कितना है, एफ सिक्स है, जी थ्री है, ठीक है, ओके। तो nine plus five fourteen, fourteen and six twenty, twenty and eight twenty eight, twenty eight plus three thirty one, thirty one plus three thirty four, forty minus thirty four equals to six. तो छः ऐसे बच्चे हैं जो बेचारे कुछ भी नहीं पढ़ रहे हैं, फॉर सम रीज़न उनको या तो पढ़ाई अच्छी नहीं लग रही है, या तो पढ़ना नहीं चाहते, आगे कुछ और करना चाहते हैं, जो भी है एक्स वाई जी, वो रीज़न हमारा ढूंढने का काम नहीं है। तो ये वजह है जिसकी वजह से बहुत सारे बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं। आगे मैं आपके लिए दूसरा सवाल बनाता हूँ तेज़ी से। ये इस तरह के वीडियोस जो होंगे थोड़े से लंबे होंगे ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा सवाल एक ही वीडियोस में इनकॉर्पोरेट कर सकूं, और सवाल को कभी-कभी समझाने में भी बहुत समय लग जाता है। In a survey it is found that thirty people like apples, forty five people like oranges and twenty people like both apple and oranges. How many people like only one fruit? देखते हैं। एक सर्वे हुआ जिसमें ये रहा एप्पल और ये रहा ऑरेंज, दो सेट मैंने बना लिया, एप्पल एंड ऑरेंज। आप देखेंगे कि इस तरह से करके करना बहुत आसान बना देगा आपके लिए। तो एप्पल में कितना बोला गया, it is found that thirty people like apples, तो तीस ऐसे लोग हैं जो एप्पल को पसंद करते हैं, ठीक है। तो ये एप्पल वाला सेट है, इसमें हमें तीस रखना है। अब यहाँ रखें, यहाँ रखें, देखते हैं कॉमन भी है क्या कुछ। And twenty people like both apple and oranges, तो बीस ऐसे लोग हैं जो एप्पल भी पसंद करते हैं और ऑरेंज भी पसंद करते हैं।
टोटल कितने हैं एप्पल वाले? थर्टी। उसमें से बीस ऐसे हैं जो दोनों पसंद करते हैं, एप्पल और ऑरेंज दोनों पसंद करते हैं। आप खुद कॉमन सेंस लगा लीजिए कि तीस लोग ऐसे हैं जो एप्पल वाले हैं। एप्पल वाले घर में तीस ऐसे लोग हैं जो एप्पल वाले मतलब एप्पल खाने वाले हैं, लेकिन उनमें से हाथ तो एप्पल खाने वाले हैं, उन्होंने ये नहीं कहा कि ऑरेंज वो नहीं खाते हैं। उसमें से बीस ऐसे लोग हैं जो ऑरेंज भी खाते हैं, तो सिर्फ एप्पल खाने वाले कितने बच गए? तो उस तीस में से बीस को हटा दीजिए, वो तो बीस तो ऐसे हैं जो ऑरेंज भी खाते हैं ना। तो अब कितने ऐसे बच गए जो सिर्फ एप्पल खाते हैं? तो दस बच गए। तो यही मैं यहाँ पे भी करूँगा, दस। थर्टी में से ट्वेंटी ऐसे हैं जो एप्पल ऑरेंज वाले हैं, वो निकाल दिया, अब बच गए टेन ऑरेंज जो सिर्फ एप्पल खाते हैं। यही लॉजिक इधर भी है, forty five people like oranges, लेकिन उसमें से पैंतालीस ऐसे लोग हैं जो ऑरेंज वाले हैं। एक कमरा है जिसमें पैंतालीस लोगों को रख दिया गया है जो सिर्फ, जो सिर्फ नहीं, जो ऑरेंज खाने वाले हैं। फिर अंदर जाके पूछा गया, अच्छा आप में से कोई ऐसा भी है जिनको एप्पल, जिसको एप्पल अच्छा लगता है? उन्होंने बोला हाँ मुझे अच्छा लगता है। ऐसे कितने लोग निकले? बीस ऐसे लोग निकले, बीस कॉमन है, तो बीस कॉमन को एक तरफ कर दिया। अब कितने बच गए जो सिर्फ ऑरेंज खाते हैं? पच्चीस बच गए। तो ये देखिए यहाँ पे हम लिखेंगे ट्वेंटी फाइव, है ना। ये वाला पोर्शन क्या है? सिर्फ ऑरेंज, मैंने बताया पीछे भी। ये वाला टेन जो है वो दिखा रहा है एप्पल माइनस ऑरेंज, मतलब ये सिर्फ एप्पल खाने वाले लोग हैं। और ट्वेंटी फाइव दिखा रहा है ऑरेंज माइनस एप्पल, ये सिर्फ ऑरेंज खाने वाले लोग हैं। इसके लिए डिफरेंस ऑफ सेट्स का मेरा वीडियो आप देखें, आपको सब समझ में आ जाएगा। Okay, how many people like only one fruit? कितने ऐसे लोग हैं जो एक फ्रूट पसंद करते हैं? तो दस और पच्चीस, पच्चीस क्या है? सिर्फ ऑरेंज खाने वाले लोग हैं, एक फ्रूट खाने वाले हैं। दस क्या है? सिर्फ एप्पल खाने वाले हैं, एक फ्रूट खाने वाले हैं। तो थर्टी फाइव ऐसे लोग हैं जो एक फ्रूट खाते हैं, सिर्फ एक फ्रूट खाते हैं। आप बोलेंगे कि थर्टी फाइव तो फिर दो फ्रूट हो गया, दो फ्रूट नहीं हुआ, हमने दोनों का अलग अलग काउंटिंग लिया। हमने ये बताया कि पैंतीस ऐसे लोग हैं जो दरअसल में एक ही तरह का फ्रूट खाते हैं। अब वो कोई भी तरह का खाते हो लेकिन एक ही तरह का खाते हैं। अगर आप सिर्फ दस लेंगे तो आप दिखाएँगे कि दस ऐसे लोग हैं जो सिर्फ एप्पल खाते हैं। कोई एक फ्रूट का नहीं बताया फिर आपने, सिर्फ एक फ्रूट का बताया। यहाँ पे कोई भी एक फ्रूट हो सकता है, या तो ऑरेंज हो सकता है या तो एप्पल हो सकता है। लेकिन आपने क्या बताया, जब दस लिखते हैं तो आप बताते हैं कि सिर्फ एप्पल खाने वाले दस हैं, वो तो मैं जान रहा हूँ कि हैं। हमें बताना है कि कितने ऐसे लोग हैं जो एप्पल या ऑरेंज कोई भी एक फल खाता हो, दोनों वाला नहीं चाहिए मुझे, तो वो थर्टी फाइव है। तो ये इसका आंसर है। नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारा, in a class of fifty students, in a class fifty students play cricket, thirty five play football. एक क्लास है जिसमें कि पचास स्टूडेंट क्रिकेट खेलते हैं, पैंतीस स्टूडेंट फुटबॉल खेलते हैं। ओके, तो हम लोग इसको करते हैं।
फुटबॉल और क्रिकेट, दो सेट हमने बना लिया। हर बार इस तरह से बनाना फ़ायदेमंद नहीं भी रहता है, बहुत बार फॉर्मूले पे ही आपको ज़्यादा रिलाई करना पड़ेगा। तो ये क्रिकेट है, ये फुटबॉल है। पचास स्टूडेंट्स क्रिकेट खेलते हैं और थर्टी फाइव फुटबॉल, तो मतलब क्रिकेट वाला इधर आएगा, फुटबॉल वाला इधर आएगा। लेकिन पहले कॉमन हम देख लेते हैं क्या कोई कॉमन है। And nine play neither, sorry fourteen play both, चौदह ऐसे प्लेयर हैं जो कि फुटबॉल एंड क्रिकेट बोथ खेलते हैं। अब देखिए क्रिकेट खेलने वाले कितने थे हमारे पास, फिफ्टी, उसमें से चौदह ऐसे हैं, फोर्टीन ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो दोनों गेम खेलते हैं, दोनों स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स खेलते हैं, मतलब फिफ्टी माइनस फोर्टीन कर देंगे तो थर्टी सिक्स ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो सिर्फ क्रिकेट खेलते हैं। उसी तरह से फुटबॉल खेलने वाले थर्टी फाइव स्टूडेंट्स हैं, फोर्टीन ऐसे प्लेयर हैं जो दोनों खेलते हैं, तो यहाँ पे कितना बच जाएगा, ट्वेंटी वन ऐसे प्लेयर बच जाएँगे जो फुटबॉल सिर्फ और सिर्फ फुटबॉल खेलते हैं। ठीक है, अब उसमें बोला गया how many students are there in the class, आप बताइए, और नाइन ऐसे प्लेयर हैं जो कुछ नहीं खेलते हैं। तो इसके लिए मैं एक फिर से यूनिवर्सल सेट बना लेता हूँ और इसके बाहर नाइन लिख देता हूँ। इसका मतलब नौ ऐसे हैं जो कुछ भी नहीं खेलते हैं। ठीक है जी, हम जानते हैं फॉर्मूला होता है कि अच्छा कुछ भी नहीं खेलने का मतलब हो जाता है कि ना ही फुटबॉल ना ही क्रिकेट, तो हम लिखेंगे ना ही फुटबॉल एंड ना ही क्रिकेट। इस तरह का रिप्रेजेंटेशन अभी मैंने पीछे एक दो क्वेश्चन में दिखा दिया है। इसके लिए हम लोग डी मॉर्गन्स लॉ लगाते हैं। डी मॉर्गन्स लॉ के लिए मैंने आपको एक्सरसाइज बता दिया था और बाकायदा मैंने क्वेश्चन आपको भेजा दिया हुआ है वीडियो में, आप उसको अगर आप लोगों ने किया होगा तो प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसका डेरिवेशन मैंने बोला है कि एक वीडियो में मैं ज़रूर डालूंगा और बहुत जल्दी डाल दूंगा, एक दो दिन के अंदर डाल दूंगा। तो F naught and C naught का मतलब, इसको इंटरसेक्शन अगर है तो इसका मतलब है कि ना ही फुटबॉल खेलते हैं एंड ना ही क्रिकेट खेलते हैं। तो ऐसे कितने स्टूडेंट्स हैं टोटल नाइन। इसको रिप्रेजेंट किया जाता है, इसका दूसरा तरीका है रिप्रेजेंटेशन का डी मॉर्गन्स लॉ के हिसाब से, F naught intersection C naught को हम लिखेंगे N of F union C का होल not, whole not. तो अगर मैं एफ यूनियन सी को थोड़ी देर के लिए टी मान लूँ तो ये है हमारे पास एन ऑफ टी का प्राइम, मतलब टी कॉम्प्लीमेंट। और आप मेरे टी कॉम्प्लीमेंट्री रिलेशन को जा करके देखिए, आपको दिख जाएगा N of T complement plus N of T अगर आप मिला देंगे तो हमेशा यूनिवर्सल सेट मिलेगा आपको। आप कॉमन सेंस यहाँ लगा लीजिए कि चीज़ें जो इसके अंदर की जा रही हैं, जो सर्कल के अंदर हैं प्लस सर्कल के जो बाहर है, दोनों मिला देंगे तो टोटल नंबर ऑफ पॉपुलेशन या कह लीजिए टोटल नंबर ऑफ जो संख्या होगी किसी भी चीज़ की, उससे ज़्यादा नहीं हो सकती। तो हमेशा किसी चीज़ का होना प्लस नहीं होना इक्वल्स टू टोटल होता है, इक्वल्स टू टोटल होता है। तो कॉम्प्लीमेंट का मतलब जो बच जाता है वो कॉम्प्लीमेंट हो गया। जैसे 90 का कॉम्प्लीमेंट कितना, थर्टी का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल कितना होगा, 60। तो 60 प्लस 30 मिला के 90 बनेगा। यूनिवर्सल यहाँ पे 90 है क्योंकि इस कॉम्प्लीमेंट्री का सेंस 90 डिग्री से आता है।
45 का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होगा? दूसरा 45 डिग्री होगा। वन डिग्री का कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होगा? 89 होगा, क्योंकि दोनों को मिला के हम 90 बना पाते हैं। इसी तरह से कोई भी चीज़ का कॉम्प्लीमेंट्री जो होता है, अगर हमारे पास मान लीजिए कि एक सेट है, कोई भी एक सेट है ए, और अगर मान लेते हैं कि वो नेचुरल नंबर के सेट से आया है, उसका सबसेट है, नेचुरल नंबर का सेट तो आप जानते हैं, और उसके अंदर एक सेट आया है even number two four six eight and so on dot dot dot. तो बोला गया कि ए का कॉम्प्लीमेंट बताइए क्या होगा। तो ए का कॉम्प्लीमेंट जो बचा हुआ सारा का सारा नंबर है वो होगा। तो बचा हुआ सारा नंबर क्या है? One three five seven nine eleven dot dot dot. तो ये क्या कहलाएगा? इसका कॉम्प्लीमेंट मतलब odd number dot dot dot. तो ए और ए कॉम्प्लीमेंट को मिला देंगे तो हमेशा नेचुरल नंबर। तो याद रखिएगा कोई भी सेट को अगर उसके कॉम्प्लीमेंट से अगर हम ऐड कर दें, ऐड करने का मतलब अगर दोनों का यूनियन कर दें तो हमेशा हमारा पूरा का पूरा यूनिवर्सल सेट तैयार होता है। एडिशन का मतलब यहाँ पे न्यूमेरिकल, क्योंकि ये नंबर्स है इसलिए हम प्लस की बात कर रहे हैं। एनीवे, तो इसी लॉजिक पे अगर हम बिल्ड करें इसको, तो N of F union C का whole complement plus N of T की जगह वापस मैं एफ यूनियन सी डाल देता हूँ, F union C equals to N of U आ जाएगा, मतलब यूनिवर्सल सेट आ जाएगा। अब मुझे क्या चाहिए यहाँ पे, देखिए मेरे पास क्या दिया हुआ है, हमारे पास दिया हुआ है ये, ठीक है, nine, F naught intersection C naught. ये देखिए F naught intersection C naught nine, इसी को हमने ये लिखा है तो ये भी नाइन, इसी को हमने ये लिखा है तो ये भी नाइन, ठीक है। तो हम इसको पूरा का पूरा नाइन लिखते हैं। चलिए मैं लिख के आपको दिखाता हूं। तो N of F union C का whole naught is equals to N of U minus N of F union C. मैं दोबारा आपके सामने लेके चलता हूं यहाँ पे, ये देखिए N of F union C का whole naught plus N of F union C equals to N of universal set होगा ये। और इसी को आपने नाइन माना है, यही हमारे पास नाइन है पूरा। चलिए इसको हम हम आगे बढ़ाते हैं। N of U universal set, universal set मतलब total number of students minus N of F union C, तो N of F plus N of C minus N of F intersection C equals to ये, ये कितना है हमारे पास नाइन। ओके, अब सॉल्व करते हैं। एन ऑफ यू, यू मतलब total number of students minus football खेलने वाले कितने स्टूडेंट्स हैं, फुटबॉल खेलने वाले ओनली फुटबॉल नहीं, फुटबॉल खेलने वाले मेरे ख्याल से फिफ्टी स्टूडेंट्स हैं अगर मैं ठीक हूँ तो। और क्रिकेट खेलने वाले, फुटबॉल खेलने वाले थर्टी फाइव हैं, क्रिकेट खेलने वाले फिफ्टी हैं, माइनस दोनों कॉमन खेलने वाले कितने थे शायद इलेवन, फोर्टीन, फोर्टीन हमारे दोनों खेलने वाले थे।
और ये नाइन है। अब आप निकाल सकते हैं nine equals to N of U minus, इसको ऐड कर देते हैं eighty five minus ten seventy five minus four, this is seventy one. तो N of U equals to nine plus seventy one which is equals to T. आपसे यही पूछा गया था कि आप टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बताइए कितने हैं। हाउ मेनी पीपल लाइक, अच्छा ये तो फ्रूट वाले पे हम पहुंच गए, ये रहा। How many students are there in the class, total class में कितने स्टूडेंट्स हैं, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है क्लास में वो 80 है। ये हमारा प्रॉब्लम आज का इतना ही है। इनफैक्ट और भी है, लेकिन मुझे लग रहा है कि लंबा वीडियो हो गया ऑलरेडी, एक घंटा पाँच मिनट का वीडियो हो चुका है तो, लेकिन इसमें काफ़ी कुछ समझाया है मैंने। अब मेरे पास एक ही सवाल रह गया, तो हो सकता है कि वो ना लूँ, मैं दूसरे किसी और सवाल के साथ ले लूँ। तो आज के लिए इतना ही। आप लोग इसको देखें और बार-बार देखें। मैं कोशिश करूंगा कि ये वाला जो प्रॉब्लम है या इससे जुड़ा हुआ, जो कॉम्प्लीमेंट्री से जो जुड़ा हुआ जो प्रॉब्लम है, मैं और तीन चार अलग-अलग तरह के प्रॉब्लम लेके नेक्स्ट वीडियो में, या तो Entrance वाले वीडियो में, या तो नॉर्मल, या तो नॉर्मल जो सेट का मैं वीडियो बना रहा हूँ, वीडियो नंबर शायद 16 या 17 में ज़रूर मैं रखूँगा। तो अगर आपको कॉम्प्लीमेंट्री से जुड़ा हुआ सवाल जिसमें कि यूनिवर्सल सेट का यूज़ करते हैं, अलग-अलग फार्मूला का यूज़ करते हैं, उसको आप लोग ज़रूर फॉलो कीजिएगा, उसमें आपको काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा। तब तक के लिए bye bye and thank you.